नमो नारायण मित्रों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि O Name Wale Log एवं L Naam Wale Log यदि शादी करते हैं तो इन दोनों के बीच में बनने वाला बंधन कैसा होगा। मित्रों, यदि आप ये जानना चाहते हैं तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना चाहिए, क्योंकि यह वीडियो O Name Wale Log एवं L नाम वाले लोगों के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण एवं उपयोगी है। लेकिन मित्रों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले Astro 4 you को आप सब्सक्राइब कर दें एवं इस वीडियो के नीचे अपना नाम कमेंट कर दें एवं वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुने। मित्रों, O Name Wale Log एवं L Naam Wale Log यदि किसी भी प्रकार के संबंध में आते हैं तो इन दोनों के बीच में एक समानता बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि इन दोनों का विचार एक समान होता है। इन दोनों का अपने अपने जीवन के प्रति दृष्टिकोण एक समान होता है एवं इस कारण से इन दोनों के बीच में अनुकूलता बहुत ज़्यादा होती है। दोस्तों, आपको बता दें कि O Name Wale Logo में रचनात्मक ऊर्जा बहुत ज़्यादा होती है। इन लोगों की मुस्कान बहुत ज़्यादा मनभावन होती है एवं इन लोगों का विचार बहुत ज़्यादा जुनूनी होता है। मित्रों, आपको बता दें कि O Name Wale Log सामाजिक समारोह में शामिल होना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। मित्रों, आपको बता दें कि O Name Wale Log अपने जीवन में जोखिम उठाना, अपने जीवन में रिस्क उठाना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। लेकिन यदि L नाम वालों की बात करें तो L Name Wale Log भी बहुत ज़्यादा तेज, बहुत ज़्यादा चालाक होते हैं एवं हमेशा अपने जीवन में बहुत ज़्यादा स्वतंत्र प्रवृत्ति के होते हैं। अपने जीवन में आज़ाद होना, स्वतंत्र होना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। कभी भी अपने जीवन में किसी भी व्यक्ति के अंदर में रहना ज़्यादा पसंद नहीं करते हैं। मित्रों, O Name Wale Log एवं L Naam Wale Log, इन दोनों के बारे में सारी बातें जानने के बाद यदि इनके दाम्पत्य जीवन या इनके प्रेम जीवन की बात करें तो इन दोनों के बीच में बनने वाला बंधन बहुत ज़्यादा मजबूत एवं बेहतर होगा।
तो मित्रों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले Astro 4 you को आप सब्सक्राइब कर दे, साथ में वीडियो को लाइक कर दे एवं वीडियो के नीचे जय हनुमान कमेंट कर दे, साथ में वीडियो को हर जगह शेयर कर दे। धन्यवाद।